कि यह क्या हो गया है शुरूर दोते ही कि चला गया है कि रेकोडिक मंद कर लो से आं सर लोड़ बढ़ जाएगा क्या हुआ बटी है स्क्रीन चली केसे गई नजर लगा दिया बोल के सब्सक्राइब कि यह सो सकता भी अच्छा लाटा चल रहा था यार कुछ भी हो जाता है आने दो वापस तया करें कि अजर दो अच्छाथिट कि तो इस इस झाल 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 सर वो टी है ना नीची हाँ विटा वो में विटाओं में एक बरली किलूं तो फिर में आपको इस्टियन करता हूं अगर हम लोग वॉल्यूमेटिक एनलेसेस को डिस्कस कर रहे होते हैं तो यह हमारे फॉर्मूले में चेंज़ेस के आता वी इनिफैनाइट मैनेस वी नौट अपॉन वी इनिफैनाइट मैनेस वी टी बाकी स्टैंडर्ड फॉर्मूला है टू पंट्री जिरो त्री बाई टी वी-इनिफैनाइट जो है वॉल्यूम जो और भी-इनिफैनाइट टाइम वी-टी वॉल्यूम ये यूज डैस टाइम थी और वी-नौट इनिशियल वॉल्यूम होगा अब अगर जनरली इस पर नुमेरिकल होते नहीं फिर भी इस नोंट गिवन तो फॉर्मुले में क्या चेंजिस आ जाएगा तो बस इंफिनाइट का फैक्टरा फटा दीजिए बाकी सब कुछ सेम रहेगा समझा है फॉर्मूला आँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब झाल झाल सब्सक्राइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब अच्छाइब करोगे मैं डिस्कनेक्ट कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब करता हूं कॉपी कर लो अच्छाइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि थोड़ा सब्सक्राइब करें कि अपर करें कि अपर वाला वी याला कॉपी हो गया है कि देखें एंगल ऑफ रोटेशन की बात करें अभी आपने आइसो मेरे सब्सक्राइब कि अपने अपने हान के अपने इंगल ऑफ रोटेशन पड़ा है तो अगर ऑफ रोटेशन गीवन हैं आपको तो आपका फॉर्मुला जो होगा वोगा के इस हुआंट थीडू अपा नॉट अपॉन अपन आर इंफिनाइट बाइनस आपन। आर इंफिनाइट जो दिख रहा है आपको वह एंगल ऑफ रोटेशन एट इंफाइनाइट टाइम है एट टी टाइम है और एट जीरो टाइम यह इनिश्यल है यह बिल्कुल सेमिलर टू वॉल्यूम है हमने एनल प्रिंज जरह समझ लो ठीक है अगर वॉल्यूमेटिक एनलेस इसका केस होता है तो फॉर्मुले में जहां जहां आर है वहां भी आया है बस इतना ही दिफरेंसे दोनों फॉर्मूले में कर यह को सब्सक्राइब कर दिको अब एक सेकंड वो उपर का में वह ले ले तो फोटो एक बार और करूं कि यह लिखाते लगा और हाँ शरवी थोड़ा नीचे कर दो कर दो नीचे कर दो上 है है तो देखिया अगर आरें के बारे में कोई डिस्कुशन नहीं हो रहा है वह फैक्टर को कर सकते हैं और और आर नौट वयार्टी हो जाएगा बेसिक फॉर्मॉले के तरह कर दो कि झाल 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 आ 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 हमने जो किया है फिर्स्ट ओडर उस पर अब हम अप्लिकेशन पर आते हैं इस जो भी फॉर्मॉले हमने निकाल दिये हैं आ सब्सक्राइब आ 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 हम आ आ कि आ कि अगर मैं आपसे पूछू कि हाफ लाइफ और कॉंसेंट्रेशन में क्या रिलेशन है तो बता सकते हैं फॉर जीरो ओर्डर कि हाफ और यहां पर कॉंसेंट्रेशन है गाइस बताएंगे क्या रिलेशन था आपके पास रियक्शन लिखी हुई है हम लोग डिराइव भी कर चुके हैं देख करके बता दीजिए मुझे बोले भई टियाफ कॉंसेंट्रेशन में क्या रिलेशन था जीरो ओर्डर के लिए अरे क्या हुआ है नोट्स खोल के देखिए आपने लिखा है डी एक्स बाइडी टी इसकॉल में हमने हाफ लाइफ का फॉर्मूला निकाला वहां पर हमने देखा टी हाफ इसकॉल टू जीरो पॉंसेंट्रेशन कटा मारा है क्या यहां पर नहीं आ रहा है तो फिर क्या हो गया तो कैसा ग्राफ बनेगा इस यह हो गया तो एब्रिट्रेशन याद करना पड़ रहा है कि क्या रिलेशन था तो हम ग्राफ बना पाएंगे हैं ना अब इसके लिए ट्रेक्ट यूज़ कर सकते हैं क्या ट्रिक हो सकती है कि हाफ इस डारेक्टली प्रपोर्श्चनल टूदा कॉंसेंट्रेशन की पावर वन माइनस एन अब आपने जो नहीं भी पढ़ाया आप उसके लिए बता सकते हो इन की जाएक जीरो रखो जड़ा कैसा आएगा ग्राफ टेक वन रखो जी रखो तू रखो तो बस मैं आपको यह बोला चाहरा हूं कि यह फॉर्मुले से अब आप उनके लिए भी बता पाओ कि जो आपने नहीं पढ़ना है हमान लोग वन एंड आफ ओडर हो गया तो वह तो अपने सिलेबस में नहीं है हमारे सिलेबस में तो जीरो और वन है कोश्चन लेकिन कुछ भी पूछ सकते हैं तो यह हमारा यूनिवर्सल फॉर्मूला हो गया है समझ आया है सर एक और बार शॉट में समझा सकते हो मैंने कहा यह रिलेशन आपको याद रखना है कि के टी हाव इस जारेक्ली प्रपोर्शन टू कॉंसेंट्रेशन की पावर गॉन माइनस एन के एन नंबर ऑफ ओडर है जिस भी ओडर के लिए आपको निकालना है उन सब पर यह वैलेड है जर यहां पर टी रेस्ट वहाफ है कि टी इंटू हाफ है मतलब मैं समझानी तुमारी बाद जर की मतलब यह तरो पूछ रहें टी तुधी पावर वन उपॉन टू है या फिर टी इंटू उन अपॉन टू है वह ऐसा पूछ रहा है हाफ लाइव क्या से क्या बोले सब्सक्राइब हाफ लाइफ हाफ लाइफ लास टिक्चर पर बताया था हाफ लाइफ कि सर्व वो पार्ट वापस बता सकते हैं याद नहीं आ रहा हूं हाफ लाइफ और कॉंसेंट्रेशन का रिलेशन बताया है यह शॉटकट है किसी भी ओर्डर के लिए आप ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं एंक जीरो रखो तो डिरेक्ली प्रपोर्शनल आ जाएगा यह ग्राफ बन गया एंक जैके वन रखो तो इंडिपेंडेंट हो गया यह ग्राफ आ जाएगा यह बोला है मैंने सिगनल आया भाई जीरो मतलब फस्ट वन सेकेंड में अपड़ मारें तुम्हारे भी जीरो मतलब जीरो ओडर नहीं सर मैं ग्राफ बोल ग्राफ बोल रहा हूं ग्राफ ग्राफ हाँ अब फस्ट ग्राफ में आपने जीरो डाला है जीरो डाला है लिखा है उसे आए दो बाजू में अब लिखा है तबी भी हां बोला है समझ रहा नहीं है अभी समझा की नहीं समझा कि समझा भाई समझा सर आपने फर्ष जीरो ओर डर करके डाला है अंजी कि तर्फ लिख लेज़ा हाँ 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 झाल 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 कोश्चन पढ़ने में आ रहा है thermal decomposition is first order reaction if 50% of sample decomposed in 120 minutes हाव लॉंग विल इक टेक्ट टू डी कंपोज 90 पसेंट गाइस इसेट रीड़ेबल ना येश्च येश्च पर एक सेकंड उपर लो ना हम रुके हैं भाई कहीं नहीं जा रहे येश्च येश्च अच्छ ओपर ये भागवान क्या रहे गया ओपर का वो फॉर्मुला जो था लपास वो नहीं लिए ये लो ठीक है हाँ हो गया येश्च झाल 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 करेंगे तो चलेगा हाँ आप मैसेज करेंगे मैं तो सॉल्व करूंगा यह लेकिन आप तो करते जाएं झाल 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 वह यहां पर मिनिट्स को सेकेंट्स में करना जरूरी है नहीं कोई जरूरी नहीं है आप जिस यूनिट में ले करके चलेंगे आंसर उस यूनिट में आज जाएगा राप जाएगा जाएगा जिस यूनिट में उस्वाओगिечजर आंसर उस डिस यूनिया जरूरी नहीं है जबुलद जाएगा झाले में ले कर दे दो टंप e जनli आएगा जनसर वरूरी नहीं है जब ज‌बूल को बहुरिगे सी обяз जाएगा जबूरी नहीं है जबूल्स्वां सर्वों रीक्टेंट के बाद क्या है रीक्टेंट टेक्टू रिदिउस्स 3 ग्रेम सेकंद कुश्य जब रेक्टेंट प्रेजेंट गैथ 0.4 ATM तर्ड तर्ड रेक्ट्न प्रेजेंट प्रेस्ट ट्वर ग्रेम झाल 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 आपको क्यों गाइज पस्ट आया की नहीं आया है हास मैं भी करके बता देता हूं फॉस्ट आपको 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 अज़े लोग कितने परसेंट नाइंटी परसेंट यह पॉस्ट है तो हन्ड्रड अपॉन है हन्ड्रड माइन्स कि यहीं किया है सबने पी नाइंटीनाइन मिनिट्स दा रहा है पी नाइंटीनाइन मिनिट्स दा रहा है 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 कि इस जीरो पॉइंट नाइं डेल य होता है यहां कि पिट चर्डी कर दी डारेकि फिरशों कि झाल झाल कोशन नमबर टू किया है एक मिनट कर ली है इसना नहीं किया है सब्सक्राइब एक मिनट वो सेकंड कोशन दिखाओ गाओ वहाँ लोग कर ली हाँ ने नी मतलब शाद पढ़ाद कोशन पने एक सिक्राइब ने नी सही है सही है सौर्य सर वो लॉग 100 एवरे 100 मैंनस 90 है ना हाँ झाल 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 सेकंड का अंसर यह आया है सीधे सीधे कोशिंदे डिरेक्ट फॉर्मूला लगाना था आपको मैं एकली विरियम के टाइम के लॉट कट बताया था यादे लॉट फाइफ हो गया तो जिसका लॉट आपको पूछा जाए उसमें प्लस बन कर दो डेसे लॉट पाइफ जीरो पॉइंट सिक्स होता है लॉट थी जीरो पॉइंट फॉर होता है हुष्ट है अगवा एकोट। झाल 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 हरी जरी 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 अर्बंदां पहले जैंड़ आधियो स्वरी जरी से गल खीश बिलोग के इग बास्माल में वाल सौर्मिला आंग आधा क्या मैं एक एक बास्माल पूला आधा एक ग्र्स थार्ड सॉल को रोबाई जल्दीन झाल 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 कुशन थ्री हुआ की नहीं हुआ? झाल आपको जो आपको क्या पूछा क्या है? तोटल प्रेशर पूछा है तोटल प्रेशर पूछा है तोटल प्रेशर पूछे के के जाके पे 0.693 वाइट यहाफ रख सकते हैं कि यहाफ कितना दिया है 14.5 इस इकल टू 2.303 अपाउन ताइम कितना दिया हुआ है कितने मिनिट्स में 12 मिनिट्स में कि लोग इनिशल प्रेशर कितना दिया हुए हमको और हमें क्या निकालना पड़ेगा यह हम फॉर्मॉले पर टोटल प्रेशर का तो हमें यहां से कोई प्रेशन नहीं दिख रहा है तो टोटल प्रेशर का रिलेशन हमें कहां से मिलेगा एक्वेशन देखें हमारी रियक्शन में सर्व वह इकली बिरियम वाला हां यह हो गया इडिव और शीएच फो एच टू प्लस सी ओ इकली बिरियम पे हम लोग निकालते थे तो यह कितना हो पी नौट माइनस एक्स बराबर ना नंट यह कितना एक्स एक्स और एक्स तो टोटल प्रेशर कितना आ गया हमारा इस पॉर्मुले से जीरो गूंट फोज इडियम नौट फ्लस टूइस तूए पीनॉट हमें पता है और टू एक्स कर देंगे हम इसे आपको सॉल्व करना ह इसको चौट लेकिन वह लोग को किसे लाटाएं यह एंटी लोग लेना पड़े का इसका एंटी लोग लेना आता है कि नहीं आता है नहीं सर्थ अरे बगवान यह कई से चलेगा पर नो बताओ रहा है दे से कोल टू कितना रहा है फिर देखते हैं इस एकल टू कितना आएगा निकाल के विताओ कर लें 0.25 0.25 तो नहीं आना चाहिए है 249 249 252 लेलो फिर थो अब इसे आप क्याली सकते हो 25 इंटू इंटू दी पावर माइनस तू ठीक है अब यह किसका लॉग हो सकता है आप लोगों को लॉग टेविल देखना भी नहीं आता है है थोड़ा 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 नहीं सब्सक्राइब यह हम लोग कब सीखने वाले हैं हमने क्या सोचा है अब आपको सिखाने वाला एज आपका गया अब आपको पूछना पड़ेगा कि सब्सक्राइब कौन से सर्चे पूछा था अच्छा एक काम करना हम आपको तरीका बदाता हूं पर काम करना होगा आपका एडियम सर का या डीकेम सर का लगता है एडियम सर को एक बार बोलना है मैंने बोला हुआ है क्या आपको लोग एंटी लोग सिखा दें लगेगा न आप उनको बोलना नहीं तो मुझे एक रेमाइंडर देना मैं सर से बात करके बोलूँगा एक मिन लाइन पे रहूं मैं बात करता हूं सर्थ करा दो लो अ उनके पतूं कर क्या आप dow बात कर दो थेत कर दो एक मैं सर से वादन एर व्भीछ और या रहता कर आ कर दो नहीं। सब्सक्राइब बस बढ़ी है सर एक छोटा सा रिक्वेस्ट था कल आपका मॉर्निंग में ना 730 लेक्चर है ग्रीन हाउस येलो हाउस है ना उन उन बच्चों को ना लॉग और एंटी लॉग सिखा दो हां हां सिखा देंगे हैं हां वो 15-20 मिट लगेगा आपको आपनर लगेगा और कितना लगे लेकिन को सिखा देंगे हो रहा है केमेस्ट्री में बहुत प्रॉब्लम आ रहा हो यह लोगों को बिल्कुल नहीं पता है लोग इंटी लोग हां थेंक्यू सब मैं लेक्चर में आ हाँ थैंक्यू सब्सक्राइब लेक्चर में हूँ घैस तो कल आप सीख लेना जालो मैं इसलिए मैंने लिख दिया और आपको सीखने का मौका भी दे दिया एक्स यहां से निकला है जो उसे हमने PT के पास ले जाना है और पी नॉट प्लस टू एक्स कर देना है आपको आंसर आ जाएगा इस टीक है एपने पार जीरो पॉइंट और टू इंटू जीरो पॉइंट वन सेवन फॉर सिख सब लिख दिया मैं कर दो किता जाएगा सब्सक्राइब बस आगे पूरा ले लोगे तो पूरा हो जाएगा उसको छोड़ दीजिए और नेक्स कोशन पर पहुच जाएए है जो क्या बत कर रहे पूर्थ भी हो गया तर फ़र्थ आगा सब्सक्राइब आटा दर सीधासीदा फॉर्मुले भाला है ना कि आए व्युक्त को फॉर्थ हुआ है क्या ने कि अ कर लोगए कर दो हिए कर दो झाल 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 यहां से आपने के निकालना है पहले यहीं किया है सर दोनों को इक्वेट कर दिया के के बिनाएं पिटी करना है और दूसरी वाली रियक्शन के लिए भी क्योंकि कॉंस्टेंट रहेगा टाइम आपको बताना है लॉग हंड्रेड अपन हंड्रेड मानेस ट्वेंटी यहने की एक्वेंटी कर दो टाइम आ जाएगा कितना टाइम आ रहा है यहां से को सेवेंटी टू पॉइंटी टू पॉइंट टू अपका मैच कर रहा है यहां सर भाई मैच करा देना सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो पॉप झाल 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 is K given for disappearance of A what will be the concentration of A after 15 seconds, initial concentration is given 0.5 मौदा. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झा झाल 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 सबका हो गया? बताईए वह कैसे सॉल्व करना है? बताईए वह फॉर्मुला लगाएंगे हैं आपके क्या है? आँ सर् कौन्सा फॉर्मुला? ए इस इकल वह मैं लिखता हूं सब्सक्राइब करें इसे नहीं लिख सकते हैं लोग आपको क्या नहीं कर ला है कि इसे डिवाइट कर देंगे इटी कितना है कि एनॉट माइनस के टी कर दो इनॉट कितना है इनीशल जीरो पॉइंट फाइव सेर माइनस केटी कैसे है सर प्लस आएगा ना अरविंदम ये सब मैंने अटा दिया अब आप बताओ चलो स्टार्ट करते है जी रोडर खोलो है कि अमने जब डिराइव किया था ना उनको बताओ मैं सब रहा हूं अब तुम ही बताओगे मुझे वही में लिखेंगा चलो स्टार्ट कौंशा खुलना है क्या पूश्चन आपने सॉल्व किया ना यह बला सॉल नहीं हो रहा दो सर मतलब कांट्रेशन इन अब प्रेंज रहा है कि नहीं किया तर नहीं हुआ यह नहीं तो अब कर रहा था अच्छा खासा यह रोख दिया किसी को नहीं आया गया यह आया सर अलो बताओ जो अब लो कैसे किया मैं बोल देता हूं मैंने हम किया था डी-एक्स इसकल टू के डी-टी किया था याद आ रहा है किसी को तो उसे हम किसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं असर याद आगे है याद आया आगे है आपको अब जो भी निकालना है एकॉडिंगली माइनस जीरो पॉइंट अरे शेट यारे एक जीरो एक्स टाइव में चाल जाता है ले नौटे रेजम आपके इसमें कैसे इतने मतलब कैसे मतलब गंदे से कैसे हो जाता है मेरे से कुछ भी हो रहा है मुझे अभी खुद भी नहीं पता कि मैंसे क्या क्या हो रहा है यह हो गया अब के है जीरो पॉइंट जीरो टू फाइफ इंटू फिप्टी भाईया सॉल कर लीजिए एटी निकल के आ जाएगा क्लियर है कितना आ रहा है अंसर पॉइंट वण फाइफ पॉइंट फाइफ यह फार्मुला में माइनस के नियोगा आपको जरह एक बार ना नोट्स कोल करके देखना होगा हम लोग रेट को निगेटिव लिखते थे और रेट हमें डिसापियरेंस बताता था हां सर उस दिन भी किसी ने ये बात पूची थी तभी भी मैंने बोला था हुआ हम उडिसापीरेंस को रेप्रेजेंट करते थे उसे सर एक सेकंड ओपर जैसर ना लाइक बच्छू लाइक झाश्या बात बात भी भी तर्क करता ताह्या जाव से एक बच्छू और लाइक बच्छू करो और हां से करता हैं करता हैं शुगर ठाविसर लाइक बच्छू देखो second order हमारे syllabus मेंने मैं अभी आपको बोले दे रहा हूं जीरो और वन हमारे में है ठीक है हम इसका जर्णल आईडिया आपको केबल देते हैं और question जो भी आते हैं वो comparison में आते हैं तो इसे टी हाफ वाला comparison मैंने आपको बता दिया है उसी से ही होने वाले है तो इसलिए इस माइनस एक्स का होल स्कॉय है यह समझ आ रहा है कि इसे अगर हम लिख दें पूरा जैसे हमने फर्स ओर्डर के लिए किया था एक्दम ऐसे ही कर रहे हैं वन बाइटी फाइनल आंसर जो हमारा आएगा एक्स अपॉन ए माइनस एक्स अब अगर हमसे पूछा जाए कि यहां पे के क्या है एक्स क्या है और एक्स तो बता दें के तो हमारा सेकेंड नॉर्डर का कॉंस्टेंट है यूनिट क्या होगी बोलो भाई पॉंसेंट्रेशन और सेकेंड इन्वर्स हमने आपको कोई फॉर्मूला भी बताया था ना यूनिट निकालने का क्यों गाइस कोई ट्रिक बताई थी ना क्या बात कर रहे हूं बताई थी आँ सर चेक करो चेक करो जद्दी से ऐसा हो नहीं सकता मैंने ट्रिक ना बताई हो सर कॉंसेंट्रेशन रेस टू ओन माइनस एन वादा हां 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 बराबर उससे निकालो सेकेंड और की यूनिट समझा हां सर तो उससे आप किसी की यूनिट ने काल सकते हो और यूनिट्स पर कोश्चन्स आपको मिलेंगे कि आशने कि देखो सेकेंड ओडर की दूसरी पॉसिबिलिटी यह हो सकती है कि दो अलग-अलग रियक्टेंट्स हो ठीक है तो इनके लिए माइनस एक्स और इसका बी माइनस एक्स होगा इसे केस में तो कैसे दिखाएंगे हम इसे इप्सेट इसे इंटीग्रेट करके हमने सॉल्व किया था तरीके सामें इसे इंटीग्रेट करके सॉल्व करेंगे तो यह बन जाएगा आपका k 2.303 upon t a minus b log b a minus x upon a b minus x यह हमारा फॉर्मूला नोट कर लेजिए बार बार बोला हूं जरूरत नहीं पड़ेगी आपको को हाडली कोहीं एक पोजिशन मिल जा तो मिल जाए इस पर आपको समझ में आ रहा है कॉंसेंट्रेशन इनिशल कॉंसेंट्रेशन आफ एक कंपाउंड ए है और बी जो है small b, initial concentration of compound B or x decomposed amount not k झाल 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 हो ग्यासा वेट सर रंच अब मैं आपको इसके एक्जैम्पल्स बता देता हूँ हाफ लाइब के साथ साथ क्या रिलेशन आएगा इसका क्यों भई इन्वर्सली ग्राफ कैसा बनना चाहिए नहीं करेंगे क्या छूड़ गया तुम्हारा सर वह एक सेकंड बाकी था हो एक सेकंड बाकी था है अब एक सेकंड रुप जाओ इत्ती देर से पूच पूच के मैंने किया है और प्लीज अगर किसी का रह जाया करें तो बोल दिया करो लोग ये एक नया प्रॉब्लम है करेंगे लुप है प्रॉब्लम हराग करेंगे लोग ये जातास्स झाल झाल । सो श्काटिंल रिए हैं कमें निक गलत दा के और हो है पानके। प्रिंस बाबूजी से लेक्ली जेप्टरा कि अपर ख्रिंस बाब। अब देखिए हमने आपको वहाँ पर हाइडोलेसिस की रेक्शन बताई थी याद आ रहा है पस्ट ओडर में कियों भाई किस कंडीशन में थी वह हाइडोलेसिस कि बोलो कि मैंने बोलो भी या हमने आपको हाइडोलेसिस फस्ट ओडर में बताया था मैं पूछ रहा हूं किस कंडीशन के हाइडोलेसिस थी वह जो फस्ट ओडर की रियक्शन होती है कि अधिक मीडियम की देखो जरा आपने शायद नहीं बता था मैंने फस्ट ओर्डर के एक्जाम्पल लिखाएं तो मुझे बोला यहीं गया था कि लिखाएं नहीं लिखाया लेकिन हाँ पर लिखें वैसे लिखाए थे कि नहीं लिखाए थे तो भाई मेरे उसमें लिखा होगा देखो हाइडोलेसिस की रियक्शन होगी पक्का लेकिन आपने तब वह नहीं नहीं दिया हुआ है तो वह एसे डिक है और आपको बताना मैं सिर्फ यहीं चाहरा हूं कि हाईडोलिस में अगर बेस आया तो सेकेंड ओडर होता और वाटर आया तो वह पस्ट और होता है तो डिफ्रेंस करके पूछा गया आपसे नोट करिए झाल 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 हो गया भाई अब चैप्टर में बहुत कुछ नहीं बचा है इस बहुत शोटी शोटी चुन्यमनू चेज़े बची हुए पूरा ओपर कर दूना कि हमने जीरो आडर फर्स्ट आडर और सेकेंड और किया किसी के पास मॉड्यूल है कि के पास होगा सब्सक्राइब कर आए कोश्चन्स पर आएं कि कौन सा पेज से फस्ट पेज फांडेशन बिल्डर ऑब्जेक्टिव अश्चन उसमें देखिए पहली हैडिंग क्या है कोश्चन्स में कि यह हमने पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया आपने कहां तक पढ़ लिया कि कोश्चन सॉल्व कर पाएं कि सर इंटीग्रेटेड रेट लोग इंटीग्रेटेड रेट लोग जो हम लोग ने के इस कॉल टू पॉइंट्री जिरो टी निकाला था वो इंटीग्रेटेट फॉर्म में तो था कि देखिए कहां तक है कोश्चन्स है जो आप कर सकते हैं कि सब्सक्राइब पॉस्ट और सब्सक्राइब तक हो सकता है कि सम्कॉंप्लेक्स वस्ट और रियाक्शन यह लिखे जो मैं लिख रहा हूं पहले पिर मैं बताता है हमने मैटड ऑफ इंटीग्रेशन से जो फॉर्मूला डिराइब किया था फर्स्ट ओडर का कि याद आ रहा है कि आशेट कि इसे हिट इंट्राइल मेथड या इंटीग्रेशन मेथड कहते हैं कि नोट करिए कि आशेट इंटीग्रेशन में आशेट इंटीग्रेशन में कि आशेट ब्ग्रेशन में आशेट ये आशेँ कि आशेट अ कि आशेट का इंटीग्रेशन hetим यह वो order है जो हमने नहीं किया है हमें नहीं करना है लेकिन मैं आपको सिर्फ formula लिखा रहा हूं जरुवत नहीं पड़ेगी यहीं भी आपको ठीक है यह first method है method of integration लेकि टा है लिएया है तरह लिएष यहीं ट आपको बतारिटन Cum पuld pewnोटन आ नहीं आपको कि में हैं हम अको एक फ़र्स्ट फॉर्टी कोशेंज जो हैं आप कर सकते हैं देख रहे हैं आप मोडिल में एक सिकेंट सर देख रहे हैं बने कॉपी हो रहा है से उसकेंट मोडिल का सीक्वेंस और अपना सीक्वेंस अलग अलग है लाई समझ में आरी है बार हाँ अब अज अरी आपको कि नहीं हाँ अब हाँ आपको आवाज आपको आपको आपकी आवास यह रही थी मैं बोलो 1240 आप लोग सॉल्व कर सकते हैं इतना आपका हो गया है तो अब थे अधिकल कंसेप्ट खतम भी हो जाएगा हमारा थीक है तो आप कोश्चंस कर पाएंगे पूरे कॉपी कर लिया ईस हमने आंश्यर ऑख़ी जाएश त्लिए इस करो अधिकल और शब्रेश कर अधिमकोशन इस पाल सब्सक्ते अधियर सब्सक्राइश यह फैर ख़़ी द्था श्युक्त श्युक्त और अश्युक्त श्युक्त संवर्ण मृस्ट बिंसक नकीं न खूर मृसु